नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका PMV News पर दोस्तों रामानन सागर की रमायन के प्रसारण के साथ सारे किरदार फिर से चर्चा में हैं अरुन गोविक देपी का चिखलिया और सुनील लहरी तो सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं और लगातार अपने प्रसंशकों से जुड़े रहते हैं इनके अलावा छोटे-छोटे किरदारों में नजर आये सितारे भी सूशल मीडिया पर चर्चा में हैं ऐसी ही एक अभिनेत्री है सुलक्षना खत्री जो रामायण में भरत की पत्नी मांडवी के किरदार में नजर आयी थी बता दें कि सुलक्षना करीब 33 सालों से इंडस्ट्री में सकरिया है शो के फिर से शुरू होने के बाद से सुलक्षना एक बार फिर चर्चा में गई है सुलक्षना ने रामायण से अपने करियर की शुरुआत की थी रामायण में सुलक्षना भरत की पत्नी मांडवी बनी थी उनका किरदार छोटा था लेकिन इस सीरियल ने उन पहचान दिलाई और नए शो दिलाए इसके बाद वो रामानन सागर के मशूर सीरियल श्री कृष्णा और अलिफ लेला में भी नजर आई थी श्री क्रिश्णा और अलिफ लेला में तो सुलक्षणा कई किर्दार निभाती न जड़ आई कभी वो कोई राक्षड़सी के किर्दार में होती तो कभी गाउँ के साधारण ग्रामिन उन्हें जो भी काम मिला वो पूरी मेहनत से करती चली गई अपनी अभिने से सुलक्षणा ने हर किरदार को जीवन्त बना दिया। पिछले 33 सालों से सुलक्षणा इंडस्ट्री में लगातार सक्रिये हैं। करियर के शुरुवाती दौर में सुलक्षणा ने कई फिल्मों में काम किया। उन्होंने गुजराती और हर्यानवी फिल्मों झाल झाल